हाई दोस्तों केसे हो मुझे पता है आप लोग को अक्सेसरी ज़ादा पसंद है और मैंने ये प्रॉमस भी किया था कि यहाँ पर हम अक्सेसरी ज़ादा कवर करेंगे आज भी मैंने काफी सही शिर्ट के साथ एक काफी सही वाच पहने हुई है और ये है Firebolt की brand new luxury smart watch edition की watch quantum मेरे को personally ये watch काफी ज़ादा पसंद आई है और इस वीडियो में features से ज़ादा मैं इसके looks और design के बारे में बात करने वाला हूँ because I am totally impressed तो वीडियो को बिना किसी देरी के start करते हैं और इसको मैं बहुत short and crisp रखने की कोशिश करूँगा ताकि आपको watch एकदम दिख जाए कि exactly कैसी है और आपको looks के लिए ये watch खरीदनी चाहिए या फिर नाई तो obviously बात है मेरी excitement का जो first reason है वो है Firebolt Quantum के looks ये one of the most luxury smart watch ever है in this price range और अभी थोड़ी दिर में इसका price भी reveal कर दूँगा यहाँ पर ये stainless steel strap के साथ आती है जो काफी premium लगता है exactly like Rolex या Tagore की watches जो की बहुत जादा premium range में आती है and if you see the dial and the overall display का part है in fact even the watch faces ये भी Rolex से inspired है और दूर से देखके कोई भी धोगा खाजाएगा यार ये Firebolt की watch है या किसी luxury premium brand की और सबसे खास बात ये कि जो stainless steel finish दी गई है ये corrosion free है यानि कि इस पर junk नहीं लगने वाला जो कि यूजबिली तस्ती chain वाली watches पर हो जाता है अब मुझे तो ये वाली watch के design और looks काफी सही लगे and I personally like also ये chain वाली watches तो मैंने सुचा क्यों ना एक बार ओफिस में सबसे पूछ के देख ले थे कि उनका feedback क्या है and here's what they have to say और ये watch कैसी लग रही है तो ग्रचश्मी के साथ लिया है कैसी लग रही है? बहुत जंदर क्या लग रहा है कित्ती की होगी? 10K के आसपास 10,000? वाह क्या acting कर रहा है मैं सबसे starting 10 हूनी चीज़गी 10,000? 25 25W K 25 K? What? What? लगशीरी लग रही है? हाँ क्या प्राइज होगा? 10K 10K? 15,000? चलते हैं आगे, कैसी लग रही है? अच्छी लग रही है सही है? पसंद होती है लडको के थी? यहाँ, premium लग रही है राज यह से बूछते है बट वैसी कैसी लग रही है? बढ़े है बढ़े है? यह आपकी पेबल वाली से अच्छी लग रही है? हाँ casual है हाँ casual है वाह यह वाच कैसी लग रही है? बढ़े है यह कुछ जगा यह क्या? हाँ So personally, मुझे तो यह concept बहुत पसंद आया कि Firebolt में वह जो नॉर्मल वाचेज वाला traditional look हो था था उसको ठाया और modern technology of a smartwatch के साथ इसको build किया और यह काफी बढ़िया affordable luxury smartwatch launch कर दी The Firebolt Quantum अब basically इस watch के features बगेरा में इतना जादा interested नहीं हूं कवर करने में क्यूंकि वही सब आपको health mode, sports mode, sleep mode, heart rate tracker, BP monitor, etc, etc वही जो regular सारी smartwatches में यह सब features मिली जाते हैं जिनका मुझे personally कोई इतना use नहीं लगता एक बार इसके watch faces दिखा देता हूं कितने interesting watch faces हैं यानि कि अगर आपको पताओ Rolex की एक watch का dial अगर आप black से blue पे भी shift होते हो ना तो price लाखों में बढ़ जाता है यहाँ पे वो सब आपको इसी में एकी watch में मिल जाएगा in the form of a watch face so that's something जो से modern smartwatches में ही possible है आप वो luxury watches में ही सब expect नहीं कर सकते तब सोचने वाली बात ही है कि यह watch है किसके लिए specifically उन लोगों के लिए जिनको smartwatch वाले वो extra features इतने नहीं चाहिए but looks जादा matter करते हैं उनके लिए और उनको वो apple watch वाला जो standard design है वो नहीं चाहिए क्योंकि वो बहुत जादा common हो गया वो apple watch से लेके 2000 वाली normal smartwatches में भी वही design आ रहा है तो यह वाला design जो है यह एकदम exclusive है और यहाँ पर एक और काफी interesting चीज है वो है यह rotating tacky meter exactly like premium watches अब अगर इस watch के display की बात करूँ touch response इतना कुछ खास नहीं था but display के looks और brightness काफी सही है in fact even sunlight में भी it was quite visible तो अब कोई और बात करने से पहले एक बार price की बात कर लेते हैं this firebolt quantum is launching at a launch price of 2999 only अब जितना मैं शॉक्ड दू हूँ आप भी शॉक्ड धूगए होगी but हाँ बहुत से लोग comments में ही complaint करते है कि या launch के बाद price बढ़ गया आपने तो 2999 का था तो भाई ये price जो है ये सिर्फ launch price है इसलिए हम launch day पर ही video को live कर रहे है but obviously इसका price बढ़के 3999 तो हो ही जाएगा जहां तक कि मुझे लगता है क्योंकि even for 4000, this price is totally justified हाँ तो price एक तरफ एक और काफी interesting चीज़ की बाद मैं personally करना चाहता हूँ वो ये है कि box में आपको एक tool kit देते हैं firebolt वाले साथवे जिससे कि आप ये जो stainless steel chain है आप इसको अपने size के हिसाब से cut down कर सकते हो यानि कि आप उस tool को use करके chain का size बढ़ा या घटा सकते हो मेरको तो बहुत सही लगा क्योंकि मेरे हाथ्यार काफी पतले है तो मुझे तो chain काटने के ज़ुरत पढ़ती है इसके अलावा ये वाली traditional looks वाली watch में आपको smart watch वाले feature तो मिली रहे है Bluetooth calling मिल रहे है क्योंकि इसमें inbuilt mic और speaker है जिसके quality आए मुझ से काफी सही है मुझे थोड़ी सी problem बस इसकी आप से connect करने में हुई for the first time but after that the experience was pretty good और इसके बाद इसमें एक Apple watch inspired feature है जैसे कि आप Apple watch को Airpods से connect कर सकते हो exactly वैसे Firebolt Quantum को आप किसी भी और TWS earbuds से connect कर सकते हो through its Bluetooth connectivity और आप इसके बाद एक और काफी interesting feature Firebolt Quantum का ही है इसमें आपको inbuilt 128 MB की storage मिलती है यानि कि अब आपके TWS earbuds connect हो चुके है on the go इस watch में गाने install कर लो इसकी app के through and you are done आपको अपना phone नहीं चाहिए सिर्फ लेके जाओ, earbuds लगाओ और watch से ही गाने सुन सकते हो तो मेर को तो यह काफी सही लगा and I don't think इस वाले price में smart watches में यह feature आता भी है तो जो first impression और first looks में में design से बहुत जादा खुश था वो धीरे धीरे यह features ने और top up कर दिया and I'm really in love with this firebolt quantum तो firebolt quantum को देखने के बाद इसको 4-5 दिन use करने के बाद I think मैं गलत नहीं हुँआ इसको as the one of the most premium luxury smart watch ever कहने में at this price मेरे कहने का मतलब यह कि यह elegant और attractive तो है ही but काफी affordable भी है and I think that's why जो office में लोग का feedback भी था वो भी इस watch को लेके काफी positive था and कई लोग तो इसका price तक नहीं guess कर पाए because it actually looks quite premium बाकि आप लोग को क्या लगता है कि क्या smart watch में से traditional looks बिल्ट करके firebolt ने सही किया मुझे नीचे comment करके जरूर बताना पाकि अगर आपको वीडियो पसंदा आई हो तो like करो अपने friends के साथ share करो क्योंकि I know this is a unique smart watch and कैश अभाए को subscribe तो जरूर करना ही है